हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू साइड इफेक्ट चैनल आज हम बात करेंगे दोस्तो ओल कोर्स डिटेल के बारे में तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब कर ले और सारे इंपोर्टेंट वीडियोज डाले हैं उनको जरूस जरूर आप दे मेकसिमम means yeah Maximum 3 by a КO sometimes and then 3 कोर्स को आप टूय केंपास मैं अपलाई कर सकते हो ज्यादा-ज्यादा टू-पस में है व्यकिद्धि मेगसिममious निके लिए अप अंपलाई करोगे इससे ज्यादा आप अपलाई नहीं कर सकते हो और ठीक्ट यानिकि आप आप तीन कोर्स तीन केमपस में अपलाई नहीं कर सकते हो, मैक्सिमन टूई केमपस में अपलाई कर सकते हो, चाहे आप एक ही केमपस में तीनों अपलाई कर सकते हो, तो जितने भी कोर्स के डिटेल आपको जानने हैं, क्या तीस अफिसली अपने कोर्स के बारे में कहता है, क्य क्या करना पड़ेगे जो आप 3 कूर्स के लिए आप सोचे होगो या 2 को अको लिए को सच रहे हो उनके बारे में आप को मैई सेक्षट में आप मुझे करें हुआ और कॉमेंड करते ही आप अबना को लिएटल बता दे मैं उनका रे प्लाई जरूर दूगा कि क्या टीस ओफिसियली कहता है अपने कोर्स के बारे में तो इससे आपको समझ आ जाएगा कि हाँ क्या मुझे पढ़ना चाहिए कि नहीं अभी फॉरम भरने का समय अगला मैने से हैं जो मैंने वीडियो सेर कर दिया है तो अभी से आप सभी को जान लेना चाहिए कि हाँ मुझे कौन सब़सा नहीं करना हैं तो अपने वह पर इंदके मन में डाउट से जो भी हो आप कोमेंट कर देंडीन इस कोर्स के बारे में मुझे जानना है तो मैं क्या कहता हुआ कि खार में तो ऊसको आपको सिच्व और को मैं मुझे से रिपलाय कंप मेर्म क dispersСп म आपको में फिर परतीक तो रही बात आपकी, तो इससे मैं आपको एक और वीडियो बना दूँगा जो आपको syllabus भी जानना हो, कि क्या इस course को पढ़ने के, क्या syllabus हो सकता है वो भी मैं वीडियो बना दूँगा, अगर आपको लगे जरूरी तो तो ओके फ्रेंड्स अगर आपको तीन कोर्स जो भी अपलाई करना है कोई भी परसानी लगए उसका कॉमेंट करना मैं जरूर से जरूर हेल्प करूंगा आपकी तो ओके फ्रेंड्स थेंक यू